अब यहाँ पे पहली चीज मैं डिस्कस करूंगा गाइस, पहली चीज मैं डिस्कस करूंगा Specific Heat Capacity की। Specific Heat Capacity जिसको हम लोग ट्वेल्थ में, मतलब इलेवन ट्वेल्थ में, मतलब या जेई नीट एंड, uh, सीटी अभी के अपने पोर्शन में देखो, आप बचपन में लिखते थे सी, बचपन में अपन लिखते थे सी, अभी मैं सिंबल डालूंगा इसको एस, क्योंकि सी हम लोग दिखेंगे मोलर हीट कैपेसिटी को, जो बाद में आएगी, इस पे आएगी तीसरे चौथे लेक्चर में, ठीक है। तो हम लोग एस ये सिंबल यूज करेंगे, एस, ठीक है। तो Specific Heat Capacity को हम लोग बोलते हैं एस, ठीक है। Specific Heat Capacity क्या हो गया, एस, एस ये सिंबल हम लोग यूज करेंगे। अब इसमें क्या है देखो, एकदम सिंपल, देखो एकदम सिंपल सा कॉमन सेंस है, सब लोग यहां पे देखो, सब लोग कॉमन सेंस, एकदम कॉमन सेंस। मुझे बताओ, यहां पे ना दो केसेस दिए, case number one and case number two, ठीक है। अब ऊपर वाला केस देखो, ऊपर वाला केस मैंने बोला इसका टेम्परेचर बढ़ाना है, देखो दोनों का, मतलब case number one case number two दोनों का टेम्परेचर बढ़ाना है। मुझे इस वाटर का टेम्परेचर बढ़ाना है टेन डिग्री से लेके उसका, इस वाटर का टेम्परेचर मुझे बढ़ाना है फोर्टी डिग्री तक। सिमिलरली इसका भी मुझे, अ, टेम्परेचर बढ़ाना है टेन डिग्री से फोर्टी डिग्री तक, ठीक है। दोनों का सेम टेम्परेचर मुझे बढ़ाना है, मतलब क्या हो गया, इनिशियल फाइनल टेम्परेचर सेम। मुझे तो किसमें ज्यादा हीट लगेगी, किसको ज्यादा हीट लगेगी, केस नंबर वन है केस नंबर टू को, किसको ज्यादा हीट लगने वाली है गाइस? यस बिल्कुल बिल्कुल केस नंबर टू। क्यों? क्योंकि उसका मास ज्यादा है ना, उस, उस ये जो वाटर है उसका मास ज्यादा है। तो मैं ऐसा बोल दूंगा हीट, हीट का सिंबल मैं लिखता हूं delta Q, delta Q is my heat का सिंबल, हीट मतलब एनर्जी ट्रांसफर। तो मेरी जो हीट लगेगी, मेरे जो, मेरे को जो हीट लगने वाली है केस नंबर टू के लिए ज्यादा है। क्यों? क्योंकि उसका मास ज्यादा है। So my heat is proportional to mass. भाई सिंपल ना भाई, heat is proportional to mass, जितना मास ज्यादा उतना हीट ज्यादा लगेगी, और क्या चाहिए, राइट। हाँ, अब सेकंड केस देखो, सेकंड केस, सेकंड केस में मास सेम है। देखो मतलब ये सेकंड मतलब ये, ये वाला देखो, नीचे वाला पार्ट देखो, नीचे वाले पार्ट में दोनों सेम मास का है। अब मेरे को बोला कि चलो इसका इनिशियल टेम्परेचर टेन डिग्री था, इसको मुझे बढ़ाना है थर्टी डिग्री पे। सेकंड केस में इसका टेम्परेचर टेन डिग्री था, इसको मुझे बढ़ाना है सेवेंटी डिग्री पे। अब मुझे बताओ किसको ज्यादा हीट लगने वाली है, फर्स्ट केस है सेकंड केस? बिल्कुल सेकंड केस, इस, इसमें भी सेकंड केस कोई लगेगी। तो हम लोग क्या बोलेंगे गाइस, इसको हम लोग क्या बोलते हैं जनरली, इनिशियल टेम्परेचर, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फाइनल टेम्परेचर। तो आपको सबको पता है what is delta T, final minus initial, final minus initial मतलब कितना हुआ यहाँ पे सेवेंटी माइनस टेन, राइट। जैसे कि इस केस में कितना हुआ, सिक्सटी हुआ। वैसे ही डेल्टा टी इस केस में कितना हुआ, डेल्टा टी इस केस में कितना हुआ, थर्टी माइनस टेन, ट्वेंटी हुआ। ये सब कुछ आपको पता ही है, राइट। अब तुमको पता है जितना ज्यादा टेम्परेचर डिफरेंस उतना ही ज्यादा हीट, भाई उतनी ज्यादा हीट लगने वाली है, उतनी ज्यादा हीट लगने वाली है। तो बेसिकली मैं क्या बोलूंगा सेकंड केस में, my heat is proportional to क्या हो गया, चेंज इन टेम्परेचर। जितना ज्यादा भाई चेंज इन टेम्परेचर उतना ज्यादा हीट, सिंपल सी बात है। अब मुझे बताओ heat is proportional to, heat is proportional to both mass and delta T. अब जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है ना गाइज, अब ध्यान में रखना जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है उसको ही मैं लिखता हूं एस। तो एम डेल्टा टी तो सिंबल है ही, मैं यहां पे एक और सिंबल डाल देता हूं एस, और यहां पे डाल देता हूं delta T. And where is this S is called, where this S is called specific heat capacity, simple specific heat capacity, ठीक है। यहां पे देखो पहला वाला एग्जांपल ऐसा है, लेट्स से यहाँ पे एक लिक्विड है, सुनो यहाँ पे लिक्विड, अब ये लिक्विड कुछ भी हो सकता है, मैं वाटर ले सकता हूं, लेकिन अभी क्या है ना अपना कैलकुलेशन फटाफट हो, फास्ट हो, इसलिए मैं कुछ एक नॉर्मल लिक्विड देता हूं जिसका मास, मैंने बोला इसका मास है कुछ टेन केजी, इसका Specific Heat Capacity दिया हुआ है, एस दिया हुआ है, ठीक है, इसकी वैल्यू दी है लेट्स से टू हंड्रेड, ठीक है। अब जूल में लिखता हूं मैं, जूल पर केजी पर, पर केल्विन, ठीक है। और इसका इनिशियल टेम्परेचर था गाइस, इसका इनिशियल टेम्परेचर था टेन डिग्री। अब मुझे उसका टेम्परेचर बढ़ा के फाइनल टेम्परेचर मुझे उसका करना है, ठीक है, नाइंटी डिग्री। तो मुझे बताओ मुझे कितनी हीट लगेगी, how much heat is required, how much how much heat is required, how much heat is required to increase temperature of this some liquid, some मतलब कोई भी लिक्विड होगा। अब मैं मास बोलूंगा हमेशा, हम लोग उसको लीटर में नहीं बोलेंगे, ठीक है, क्योंकि हम लोग अभी यहाँ पे एम है ना फॉर्मूला में, तो एम यूज करेंगे। लीटर में दिया होगा तो आपको वॉल्यूम से, डेंसिटी से सब मास में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। फटाफट बताओ जरा कितना लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे देख लो मेरा हीट, मैं वापस ये क्वेश्चन एकदम इजी वाला क्वेश्चन है, एकदम आपको पता है आज एकदम इजी से एकदम अच्छे क्वेश्चंस जाएंगे। Calorimetry का कोई भी क्वेश्चन जेई नीट और उसमें आता है तो आपका आना ही चाहिए, बहुत इजी होता है, ठीक है। यहाँ पे देखो delta Q, delta Q heat is equal to क्या होता है, फॉर्मूला क्या बोला मैंने, देखो स्टेट सेम है, ध्यान में रखना। Specific Capacity कब यूज करते हैं, when the, when state is same, state is not changing, ठीक है, state is same, temperature is changing, ठीक है, यूज करेंगे एम एस डेल्टा टी। भाई एम दिया हुआ है कितना टेन, एस दिया हुआ है टू हंड्रेड, डेल्टा टी दिया हुआ है अपने को कितना, delta T is final minus initial which is ninety minus ten. ध्यान में रखना डेल्टा टी की वैल्यू हमेशा यहां पे होगी फाइनल माइनस इनिशियल, और इसकी वैल्यू कितनी होगी ninety minus ten which is equal to eighty. तो यहाँ पे एटी डाल दो, एटी डाल दो, तो जो भी आंसर आएगा वो आपका आंसर है, ठीक है। चलो आ, लिख देता हूं अभी सिक्सटीन एंड फोर जीरोस, ठीक है। इतना, इतना जूल लगेगा, इतना जूल एनर्जी लगेगा, ठीक है।
वही एक अपना लिक्विड दिया है, मास दिया है 20 केजी, ठीक है, इनिशियल टेम्परेचर है, देखो इनिशियल टेम्परेचर मैं जब टी लिखता हूं टी आई, टी आई मतलब initial temperature, let's say initial temperature is 80 degree and final temperature, final temperature is 20 degree. तो अब मुझे एक बात बताओ, 80 से 20 करना है तो मुझे तो हीट देनी पड़ेगी या हीट लेनी पड़ेगी? भाई हीट क्या करेंगे, heat will remove heat, right, will remove heat. तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लॉस ऑफ हीट ना, heat will lose, heat will lose from this body, heat gain नहीं होगा इस बॉडी का, हीट गेन नहीं होगा, हीट लेना पड़ेगा, मतलब it will lose from the body. अब ध्यान में रखना, मैंने जब बोला हीट लॉस कितना होगा, व्हाट इज हीट लॉस या हीट लॉस्ट जो भी है, तो हीट लॉस कितना होगा ये मुझे पूछा हुआ है, ध्यान में रखना हीट लॉस कितना हुआ। अब यहां पे ना एक चीज हमेशा दिमाग में रखना है, कभी भी आंसर माइनस में नहीं निकालना है, कभी भी यहां पे आंसर माइनस में नहीं निकालना है, ये रूल बनाते हैं अपन। तो अब मुझे बताओ यहां पे, यहां पे डेल्टा टी क्या लिखोगे, फाइनल माइनस इनिशियल लिखोगे या इनिशियल माइनस फाइनल लिखोगे? डेल्टा टी की मुझे सपोज पॉजिटिव वैल्यू लिखनी है, always I will write positive value, positive value लिखेंगे तो डेल्टा टी क्या लिखेंगे, प्लस या माइनस? सॉरी पॉजिटिव वैल्यू मतलब हमेशा प्लस होगा, तो मुझे होता final minus initial, initial minus final, it is initial minus final because initial temperature is more, initial temperature minus final temperature. देखो रूल बना रहा हूं मैं, तो इस केस में होगा 80 minus 20 which is equal to 60। So इस केस में मेरी delta T that is change in temperature की जो पॉजिटिव वैल्यू आई 60 आई, क्योंकि मुझे आंसर पॉजिटिव चाहिए, क्योंकि मुझे एक मैग्नीट्यूड चाहिए गाइस, आई नीड मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो मेरा हीट लॉस आ जाएगा यहाँ पे एम वही एस डेल्टा टी, एस की वैल्यू यहाँ पे मैंने दी नहीं, एस की वैल्यू वापस हम लोग 200 ही लेते हैं, एस की वैल्यू 200, uh, जूल पर केजी पर केल्विन, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो एम कितना है 20, ये एस कितना है 200 जूल पर केजी पर केल्विन, डेल्टा टी कितना है 60, तुम्हारा आंसर आ गया। कोई दिक्कत है इसमें? 240000, ठीक है, इतना जूल मुझे, इतनी जूल हीट लॉस्ट हो गई, हीट लूज हो गई। रूल क्या था? रूल था जब हीट गेन हो रही है, हीट गेन हो रही है तो डेल्टा टी को हम लोग क्या लिखते हैं, फाइनल माइनस, क्योंकि final temperature is greater than initial temperature, यहां पे final is greater than initial when heat gain होती है। मुझे तो हीट लूज होती है, हीट लॉस होता है, जब हीट लॉस होता है, अब मैं क्यों ये बना रहा हूं तुमको समझ में आएगा, जब हीट लॉस होता है तो डेल्टा टी को क्या लिखेंगे अपन, initial minus final. Why? Because initial temperature is fine greater than final temperature. समझ में आ रहा है? सो ये रूल मुझे बनाना, ये रूल जो इसको मुझे फॉलो करना होता है डेल्टा टी में। गाइस यहां पे देखो, अब एग्जांपल थ्री, एग्जांपल थ्री, सिंपल एग्जांपल वापस, एक लिक्विड है, इस लिक्विड के अंदर मैंने एक मेटल डाला हुआ है, सो मेटल इनसाइड लिक्विड। अब ध्यान में रखना गाइस, गाइस मैंने बोला था ना hot body cold body, when you touch hot body and cold body, temperature of the hot body decreases, temperature of the, uh, cold body increases till what? It becomes equal, right? Thermal equilibrium जब तक नहीं होता, थर्मल इक्विलिब्रियम, ठीक है। तो ये बॉडी ए है, ये बॉडी, ये बॉडी बी है, बॉडी बी मतलब कुछ मास है, राइट। अब मैं बोलता हूं let's say mass of this, mass of B दिया हुआ है लेट्स से 20 केजी, ठीक है। स्पेसिफिक हीट ऑफ बी दिया हुआ है कुछ अराउंड, uh, लेट्स से लेते हैं अपन 500 जूल पर केजी पर केल्विन, ठीक है। और, uh, initial temperature, so initial temperature guys, initial temperature इसका दिया हुआ है, uh, लेट्स से, uh, uh, 20 डिग्री, हम्म? और मास ऑफ ए, देखो ये जो एक कोई मेटल डाला, so let's say this is metal, metal कुछ भी कॉपर हो सकता है, एल्यूमिनियम, जिंक, बिंक, जो भी कुछ भी हो सकता है। अभी अपन क्या करेंगे, कोई मेटल है ए, ठीक है, कंसेप्ट को समझने के लिए, पहले कंसेप्ट को समझने के लिए let's say mass of A is given let's say, uh, 50 KG, specific heat capacity of A is let's say given, uh, 200 joule पर केजी पर केल्विन, ठीक है। और बोला है इसका जो इनिशियल टेम्परेचर है, इसका जो इनिशियल टेम्परेचर है let's say it is 80 degree, कितना 80 डिग्री सेल्सियस, इसके 20 डिग्री सेल्सियस। अब मुझे बताओ दोनों को टच किया तो हीट कहां से कहां पे फ्लो होगा? Heat will flow from where to where? It will flow from metal A to this B, liquid B. So it will flow from A to B. It is not water, it is not necessary water, क्योंकि वाटर का कुछ अलग होता है और लेकिन वो गंदा सा होता है, 4200 वगैरह होता है, इसलिए मैंने एक सिंपल कैलकुलेशन के लिए 500, 200 से सिंपल सिंपल नंबर्स लिए, ठीक है guys. So it the, uh, heat will flow from A to B. So B का टेम्परेचर बढ़ेगा, ए का टेम्परेचर कम होगा। कब तक होगा ये चीज, कब तक प्रोसेस जाएगी ये, कब तक होगा? When the temperature becomes, till the temperature becomes equal. तो find that equal temperature T guys, ठीक है। मुझे बताओ पहले क्या होगा, पहले क्या होगा, पहले क्या होगा? Metal A will lose heat, metal, uh, metal B क्या, liquid B will gain heat, ठीक है। मुझे बताओ यहाँ पे energy conserve and there is no heat lost to the atmosphere. देखो एक, एक इसमें कंडीशन है, सराउंडिंग को कोई हीट नहीं जा रही गाइस, सराउंडिंग को कोई हीट नहीं जा रही है, कोई हीट सराउंडिंग को नहीं जा रही है, तो जो हीट मेटल ए लूज करेगा वही बी गेन करेगा। तो अब इस केस में बताओ मुझे, इसका टेम्परेचर कम होते होते टी हो गया, इसका टेम्परेचर बढ़ते बढ़ते कितना हुआ, इसका टेम्परेचर बढ़ के कितना हुआ, इसका टेम्परेचर बढ़ के टी हो गया, दोनों का टेम्परेचर सेम हो गया, हॉट बॉडी कोल्ड बॉडी। अब मुझे बताओ, यहां पे एक बात बताओ, मैंने एकदम सिंपल सा, अ, रूल आपको बताया था, हीट जितनी लॉस होगी, बचपन में पढ़ा है, इतनी हीट क्या होगी, इतनी हीट क्या होगी, गेन होगी।
ठीक है, हीट लूज कौन करने वाला है, हीट लॉस किसका होगा, ए का होगा, सॉरी हाँ ए का होगा। हीट गेन किसका होगा, बी का होगा। देखो न्यूमेरिकली पहले देखो, न्यूमेरिकली पहले सब लोग देखो। तो मैं क्या करूंगा यहां पे मास ऑफ ए, ठीक है, specific heat of A, delta T of A, ये बाद में लिखूंगा क्या है वो, mass of B, specific heat of B, delta T of B. अब, अब मुझे बताओ मैंने क्यों आपको ये सब पॉजिटिव पॉजिटिव का रूल्स बनाए थे इसके लिए, यहां पे लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। तो मास ऑफ ए अपन लिख देते हैं यहाँ पे। So mass of A is 50, S of A is कितना 200। अब डेल्टा टी क्या लिखेंगे गाइस, डेल्टा टी क्या लिखेंगे, इनिशियल माइनस फाइनल। देखो हीट लूज होती है तो टेम्परेचर कम होता है, तो यहां पे ध्यान में रखना, यहां पे 80 डिग्री इनिशियल टेम्परेचर था राइट, तो 80 माइनस टी ध्यान में रखना, यहां पे टी माइनस 80 लिखोगे आंसर गलत आ जाएगा, 80 माइनस टी लिखोगे बिल्कुल। यहां पे क्या लिखोगे, mass of B which is 20, ये 500, ठीक है राइट। और इनटू क्या करेंगे, इनटू क्या करेंगे, अब वापस यहाँ पे कैलकुलेशन अच्छा करने के लिए, इजी करने के लिए मैंने कुछ दिया था आपको। यहाँ पे क्या कहेंगे, टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो क्या लिखेंगे, टी माइनस ट्वेंटी, बिल्कुल टी माइनस ट्वेंटी। समझ में आ रहा है क्या भाई, यहाँ पे जो हीट गेन करेगा डेल्टा टी क्या लिखते हैं उसके लिए, टी माइनस ट्वेंटी। तो ये चीज समझना जरूरी है गाइस, ठीक है। मैं वापस यहाँ पे एक बॉक्स बना देता हूं, ठीक है, जिनको नहीं समझ में आ रहा है उनके लिए मुझे बताओ, डेल्टा टी जब हीट लूज जो करता है तो हीट लूज करता है तो ध्यान में रखना इनिशियल माइनस फाइनल होता है। जो हीट गेन करता है गाइस, हीट गेन करता है डेल्टा टी, जैसे बी में हीट गेन किया तो उसके लिए फाइनल माइनस इनिशियल होता है। और मुझे बताओ जब दोनों को अपन टच करते हैं तो हीट ट्रांसफर होती रहेगी, इसका टेम्परेचर बढ़ते जाएगा, इसका टेम्परेचर कम होगा, जब तक क्या हो जाए, सेम हो जाए, दोनों का टेम्परेचर सेम हो गया which is T, and you have to calculate T, simple सी बात है, ठीक है। तो अब मुझे बताओ, चलो बताओ भाई क्या डाउट है, एक मिनट पहले इसको कैलकुलेट करते हैं। ये हो गया, ये हो गया, आंसर कितना है यहाँ पे, आंसर कितना है, सो 80 minus T is equal to T minus 20, इधर उधर चला गया, 80 प्लस 20 कितना हुआ 100, 100 इज इक्वल टू टू टी, तो टी की वैल्यू हो गई 50 डिग्री। समझ में आ रहा है गाइस, 50 डिग्री हो गया।